Hello friend, welcome to the channel pharmacy dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के अंदर कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट है इसकी जानकारी। अगर कॉन्स्टिट्यूएंट की संख्या एक से ज्यादा है तो हर एक इंडिविजुअल कॉन्स्टिट्यूएंट का खुद का क्या काम होता है और वो जो काम करता है वो कैसे करता है, इसकी विस्तार जानकारी एग्जाम्पल के साथ में। मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट और प्रोफेशनल फार्माकोलॉजिस्ट हूं, ग्यारह साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है respective to this medicine subject. चलिए आज हम बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के बारे में, क्योंकि काफी सारे प्रॉब्लम इसी के आसपास घूमते रहते हैं। तो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग कहने का क्या मतलब है, और अगर आप ये वीडियो सर्च करके आए हैं इस ड्रग के नाम को सर्च करते हुए, तो इसका मतलब है कि या तो आप ये दवाइयां ले रहे हैं या तो आपके डॉक्टर ने आपको लिखा हुआ है, अभी आप लेना शुरू नहीं किए हैं। तो इसका मतलब साफ है कि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है और उसी को मैनेज करने के लिए, ठीक नहीं कर सकते, मैनेज करने के लिए ये दवाइयां आपको दी गई हैं। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि अगर पहली बार आपको इस तरह की दवाइयां दी जा रही हैं ब्लड प्रेशर से संबंधित, तो आखिर ब्लड प्रेशर का मतलब क्या होता है। कई लोग इसे मिसकॉन्सेप्ट लेके चलते हैं, ब्लड प्रेशर एक प्रॉब्लम है ऐसा बोलते हैं, लेकिन सही मायने में ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम तो है, बट उसका जो टर्म्स है वो डिफरेंट है। ब्लड प्रेशर यानी कि सरल भाषा में बोलूं तो ब्लड के द्वारा उस बहने वाली नलिकाओं के अंदर लगाया गया प्रेशर, एट्रियल वॉल पे ब्लड के द्वारा लगाया गया प्रेशर, यही ब्लड प्रेशर कहलाता है। अब आप एक बार सोचिएगा कि आपको किसी एक जगह से काफी दूसरी जगह पे जो काफी दूर पे है वहां पे कोई पानी को पाइप से पहुंचाना होगा, तो अगर आप बिना किसी पंप के उस पाइप को सीधा नल पे लगाते हैं और लंबी दूरी तक पाइप को लेके जाते हैं, तो लास्ट के उस पाइप के छोर पे आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि पानी प्रेशर के साथ पहुंचेगा? ये तो आपको भी पता है कि ऐसा संभव नहीं है। तो आप उस चीज से बचने के लिए या उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक पंप लगाते हो, जो या तो शुरुआत में भी हो सकती है या तो बीच में भी हो सकती है या इंटरमीडिएट गैप गैप के बीच में हो सकती है। आपका उद्देश्य यही रहता है ना कि पानी सही प्रेशर से सही अनुपात में इस छोर से उस छोर तक पहुंच सके। एग्जैक्टली, तो बिना प्रेशर के वो पाइप के अंदर बहने वाला पानी तो पहुंचेगा नहीं। ऐसा ही होता है हमारे साथ भी कि हमारा जो हार्ट है वो एक पंप है और ब्लड एक पानी है, समझ के चलो एग्जाम्पल के लिए। तो जिस तरीके से एक पंप ना पंप करके उस पानी को दूर तक प्रेशर के साथ पहुंचाता है, वैसे ही हमारा हार्ट ब्लड को पूरे शरीर के हर एक हिस्से तक प्रेशर के साथ पहुंचाता रहता है। अब अगर सही प्रेशर नहीं होगा तो बॉडी के दूसरे जगह तक ब्लड अच्छे अनुपात में अच्छे प्रेशर के साथ कैसे पहुंच पाएगा, और यही दिक्कत करेगी बाद में आपको अलग-अलग रूप में। तो ऐसा प्रेशर जरूरी है जो सही मात्रा में हो। तो इस नॉर्मल वैल्यू का रेंज क्या होता है? ये होता है वन ट्वेंटी बाई एट्टी, यानी कि एक सौ बीस बटा अस्सी, जिसमें से एक सौ बीस ऊपर की वैल्यू है सिस्टोलिक और नीचे की वैल्यू है डायस्टोलिक। सिस्टोलिक वैल्यू थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, जैसे मैं अगर पढ़ा रहा हूं तो मेरा सिस्टोलिक वैल्यू काफी हाई जा सकता है, अगर आप भाग दौड़ करके आए हैं तो ऊपर जा सकता है।
अगर आपको रात में दो तीन दिन तक अच्छे से नींद नहीं आई है तो ऊपर जा सकता है। अगर आप सोच रहे हैं किसी टेंशन के बारे में तो सिस्टोलिक वैल्यू ऊपर जा सकता है। लेकिन अगर नीचे की वैल्यू लगातार काफी दिनों तक परसिस्टेंट तरीके से बढ़ा हुआ नजर आए तो ये ब्लड प्रेशर की निशानी हो सकती है। जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको कई टेस्ट लिखे जाएंगे, उन टेस्ट के हिसाब से रिसर्च में आएगा कि आपका hypertension का वैल्यू कितना है और प्रॉब्लम का कारण कितना है, कि किसके कारण से ये प्रॉब्लम हो रहा है। उसके हिसाब से अलग अलग ड्रग देंगे। ड्रग की बहुत सारी लिस्ट है, कौन सा ड्रग देंगे वो कई फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। चलिए मान लेता हूं कि आपके डॉक्टर ने आपको ये दवाई दी है, जिसके बारे में अभी आपको बताया नहीं है, लेकिन आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। तो ये समझ में आ गया कि ये ब्लड प्रेशर होता है। अब ये देख लो कि कारण क्या होता है। फिर से वही बात आ जाएगी, कोई कारण एक दो नहीं है कि आप उसको मैनेज कर पाओ, कारण बहुत सारा है। अगर आप में से मैक्सिमम चीज़ों को मैनेज कर पाओगे तो शायद आपको दवाइयां लेने की जरूरत ना पड़े। मैंने शायद कहा है क्योंकि कई चीज़ें डिपेंड करती हैं जिसके कारण हमें नोन नहीं होता है। तो इसके बाद देखिए कारण क्या हो सकते हैं या रिस्क फैक्टर क्या हो सकता है। अगर आप ऐसे लाइफस्टाइल जी रहे हो जहां पे एक्सरसाइज के लिए कोई जगह नहीं है, हेल्दी डाइट आप कंज्यूम करते नहीं हो, तो फिर आपके चांसेस बढ़ सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें यूज़ करते हो, ओबेसिटी आपके अंदर है, मोटापा आपके अंदर है, डायबिटीज़ पहले से है, स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं, या फिर कोई वॉक वगैरह नहीं करते हैं, तो फिर ये प्रॉब्लम को बढ़ा सकते हैं, कॉज भी कर सकते हैं। तो ये कुछ मोटा मोटा कारण है। अगर आप खाने में नमक थोड़ा एक्स्ट्रा यूज करते हो, जितना चाहिए उससे ऊपर लेते हो, सैलेड के ऊपर अलग से नमक छिड़कते हो, मतलब नमक की आवश्यकता थोड़ी ज़्यादा हो रही है, तो ये नमक भी ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। तभी तो आपको ये कॉमनली पता होगा कि जिसको बीपी की प्रॉब्लम है डॉक्टर उसको कम नमक खाने के लिए कहते हैं, और जिसको हाइपो है यानी कि कम वाला बीपी है उसको थोड़ा नमक पानी पिलाने के लिए बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं इससे समझ में तो आ ही गया कि नमक की भूमिका है आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ाने में। चलिए बात कर लेते हैं आज के ड्रग के बारे में और ये देखते हैं कि कई कारणों में से कौन से कारण को थोड़ा सा मैनेज करता है आज आपका ड्रग। मेरे हाथ में एक ड्रग है, ब्रांड नेम के हिसाब से अगर बात करें तो यह Telmakind CT चालीस बटा सिक्स पॉइंट टू फाइव, यानी कि Telmakind ही बोल लो, Telmikind CT। Telmakind तो एक ब्रांड नेम हो गया जो ये बताता है कि भैया मुझे ये दवाई चाहिए। Telmakind में पहला जो वर्ड है टेलमी, वो रिप्रेजेंट करता है Telmisartan को, काइंड यानी कि मैनकाइंड के द्वारा बनाने जाने बनाए गए ड्रग के ब्रांड के बारे में बताता है, और उसके बारे में सीटी लिखा है तो उसका मतलब है Chlorthalidone, और यहाँ पे जो कंसंट्रेशन है चालीस बटा छः दशमलव दो पाँच, ये दो ड्रग का अपना अपना रेस्पेक्टिवली क्रमशः उसकी मात्रा, उसकी सांद्रता, उसका कंसंट्रेशन या उसका पावर को दिखा रहा है। तो ये तो ब्रांड नेम हो गया। ब्रांड नेम को कोई काम नहीं है, सिर्फ ये काम है कि आपको पता चल सके कि ये दवाई दी गई है। उसके अंदर कौन कौन से कॉस्टमेंट है। इस टेबलेट के अंदर दो ड्रग का कॉम्बिनेशन है, पहला है आपका Telmisartan, दूसरा है आपका Chlorthalidone. अब इनका कंसंट्रेशन जैसे हमने बताया कि Telmisartan का है चालीस एम जी।
और दूसरा है आपका Chlorthalidone, इसका है छह दशमलव दो पाँच एम जी। यहाँ पे दो ड्रग हैं तो एक एक ड्रग का कॉम्बिनेशन हमको समझ में आ जाएगा उनके मैकेनिज्म और उसके कैटेगरी को समझ करके। पहला ड्रग है आपका Telmisartan. तो मैं आपको बता दूं, मोटा मोटा क्लास अगर आप देखोगे तो सबसे पहले ये एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग का एग्जांपल है। एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के अंदर भी एक क्लास है जिसे हम कहते हैं renin angiotensin aldosterone system inhibitor, और इस क्लास के अंदर भी एक और सब क्लास है जिसे हम कहते हैं angiotensin receptor blocker, और ये Telmisartan उसी कैटेगरी का ड्रग है। तो सरल भाषा में जुड़ा हुआ पहला वाला जो क्लास टच करता है वो ये है कि angiotensin receptor blocker. तो ये जो ड्रग है Telmisartan, एंजियोटेंसिन के रिसेप्टर पे आपके एंजियोटेंसिन के बाइंड होने के प्रोसेस को रोकता है और इससे आपकी मदद करता है। तो आपके दिमाग में ये घंटी बजी हुई कि ये बाइंड क्या हो गया, अगर बाइंड हो गया तो क्या होगा। और अगर ये समझ में आ गया, वाकई में आपका सवाल सही है कि अगर आपको समझ में ये आ गया कि बाइंड हो रहा था तो क्या हो रहा था, तो ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि बाइंड नहीं करेंगे तो क्या नहीं होगा। इसलिए समझाता हूं कि बाइंड होगा तो क्या होगा। मान लो ये एंजियोटेंसिन का रिसेप्टर है, ठीक है, एंजियोटेंसिन का रिसेप्टर है और ये एंजियोटेंसिन है। इसको हम लोग बोल सकते हैं कि ताला है और ये चाबी है। बिना ताले के चाबी का कोई काम नहीं और बिना चाबी के ताले का कोई वैल्यू नहीं। वैल्यू कब होगी? जब दोनों पास में आएंगे। तो इस रिसेप्टर पे जब एंजियोटेंसिन आता है और बाइंड करता है तो इनका कॉम्प्लेक्स बनता है। जैसे ताला चाबी कॉम्प्लेक्स, वैसे ड्रग रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनेगा। अब चाबी और ताले पे फिट बैठेंगे तो क्या होगा काम आपका, क्या असर दिखेगा? ताला खुल जाएगा। भाई ताला किस पे लगा है? गेट पे लगा है। तो गेट क्या हो जाएगा? गेट खुल जाएगा। और गेट खुल जाएगा तो क्या होगा? या तो आप बाहर से अंदर या तो अंदर से बाहर मूव करोगे, यही तो करेंगे ना। वैसे ही यहां पर रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स पूरा होगा तो आपके हार्ट पे और वेसल्स पे कई सारे ऐसे चेंजेस होंगे फिजियोलॉजिकली जो कि आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा देंगे। कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा, कंस्ट्रक्शन भी होगा, प्रेशर भी बढ़ेगा और अल्टीमेटली आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होगी। तो अगर आप नहीं चाहते कि ब्लड के प्रेशर की प्रॉब्लम हो तो जिसकी वजह से ये पूरा प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है उसको आपको रोकना पड़ेगा ना। तो आप चाहोगे कि ताले पे चाबी लगाया ही मत जाए ताकि कोई अंदर से बाहर या बाहर से अंदर रेस्पेक्टिवली आ ही मत पाए। वैसे ही इस रिसेप्टर को हम ब्लॉक कर देंगे ताकि आपके एंजियोटेंसिन जाके बाइंड ही ना हो पाए। और इस तरीके से जब बाइंड ही नहीं होगा तो बाइंड होने पे जो एक्शन मिल रहा था वो कहां से मिलेगा? अब आपको समझ में आ गया काम करने का तरीका। दूसरा ड्रग है इसमें Chlorthalidone. अगर आप बात करो तो इससे कई ड्रग इसी कैटेगरी से हो सकते हैं। Chlorthalidone एक ये भी एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के अंदर इंक्लूड किया जाता है और एक एडिमा का केस आएगा उसके अंदर भी यूज किया जाएगा। तो ये किस कैटेगरी का है? इस रिस्पेक्ट में बात करें अगर आज के डिबेट के बारे में तो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग इसका मेन क्लास है। सब क्लास है diuretic, और diuretic यानी कि एक ऐसा एजेंट जो कि आपके यूरिन के फॉर्मेशन का प्रोसेस को बढ़ाता है। जब प्रोसेस बढ़ेगा तो ज्यादा मात्रा में यूरिन बनेगी और ज्यादा मात्रा में यूरिन बनेगा तो ज्यादा मात्रा में उसके आउटपुट करेंगे, यानी कि यूरिन को एक्सक्रीट करेंगे और इससे आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल में आ जाएगा। अब आप ये भी सोच रहे होगे, देखिए हर चीज को सोचना चाहिए, हर चीज को सवाल पूछना चाहिए कि ये क्यों, ऐसा क्यों, इससे क्या, इससे क्या नहीं, तो आपको खुद ब खुद समझ में आते जाएगा। जनरल पब्लिक हो तो क्या हुआ, जानने का हक तो सबका है, शिक्षा का अधिकार किसी एक पे तो है ही नहीं कि भैया मेडिकल वाला है तो वही जानेगा।
जानेंगे सब तभी सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे और गलत चीजों से दूर जाकर के सही चीजों की प्रैक्टिस पे आते जाएंगे। तो आखिर डाययूरेटिक काम कैसे करता है? तो शुरू में मैंने कहा था एक लाइन, जरा उसे याद करिए, रिकॉल करिए कि अगर आपका ब्लड प्रेशर ज्यादा है तो आपके डॉक्टर आपसे कहते हैं कि नमक को कम खा। अगर आपका ब्लड प्रेशर कम है तो डॉक्टर कहते हैं थोड़ा नमक डाल के पानी पी लिया करो। तो नमक नमक नमक, यानी कि एक चीज ऐसा जो ब्लड प्रेशर को फर्क पड़वा रहा है। तो देखो, आप जब कभी भी यूरिन को पास करते हो तो कभी कभार अगर किसी का गौमूत्र पिया होगा या कभी भी कभी अपना यूरिन टच किया होगा पीने के लिए, कई लोग अपना भी यूरिन पीते हैं हेल्दी कंडीशन में, तो आपको एक नमक का एहसास हुआ होगा, नमकीन का एहसास हुआ होगा। इससे तो यह साबित होता है कि यूरिन में नमक पास होता है। नमक मतलब खाने का नमक नहीं है, that is salt form NaCl, वो पास होता है। तो एक तो समझ में आ गया कि अगर आप कोई भी नमक डाइट में लेते हो तो वो फिल्टर होकर के आपके पहले तो वो ब्लड में पहुंचता है, ब्लड में से फिल्टर होकर यूरिन में जाता है और यूरिन से बॉडी से बाहर निकलता है। तो कहीं ना कहीं बॉडी जो एक्सेस नमक है इसे बॉडी से बाहर निकालना चाहती है, लेकिन बॉडी को यह भी लगता है कि जो मेरा नमक है ना वो इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोलाइट्स है, इसे बाहर नहीं जाने देना चाहिए। तो वो क्या करता है, ब्लड से मूव करके जो कि ल्यूमेन में गया है, ल्यूमेन मतलब वो समझ लीजिए आपके लिए एक पाइप जो कि आगे यूरिन बन के निकल जाएगा, तो आपकी बॉडी को लगता है कि ये गलती से चला गया, सोडियम मेरे लिए जरूरी है, तो उस पाइप से जो कि यूरिन के फॉर्म में निकलने वाला है इसे वापस से ब्लड में भेज देता है। तो इससे क्या होगा, इससे आपकी बॉडी तो सोची कि ये इलेक्ट्रोलाइट काम का है, लेकिन आपको प्रॉब्लम है बीपी की, तो वो ब्लड प्रेशर में से कम करने वाला, बढ़ाने वाला फैक्टर नमक वापस से ब्लड में से आ जाता है, यानी कि ब्लड में से ल्यूमेन में गया था, वापस से ल्यूमेन से ब्लड में आ गया, तो जहां था वहीं आ गया और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल होगा नहीं। इसीलिए हम चाहते हैं कि मैक्सिमम अमाउंट में यूरिन बनाया जाए और उसके जो इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसे हम रेट लिमिटिंग स्टेप कहते हैं, reabsorption of sodium as well as water, इसको हम इनहिबिट करते हैं। तो जो ब्लड से निकल करके ल्यूमेन में चला गया था, अब वो वापस ल्यूमेन से ब्लड में नहीं आएगा। तो जब अभी भी ल्यूमेन में रहेगा तो यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाएगा। तो इस तरीके से कहा जाए अगर इनडायरेक्टली तो आपके यूरिन से नमक ज्यादा मात्रा में निकल रहा है, और जब यूरिन से नमक ज्यादा निकल रहा है यानी कि आपके ब्लड में, यानी कि आपके शरीर में नमक का मात्रा कम होते जा रहा है, और जिसकी वजह से, जिस नमक की वजह से बीपी बढ़ने लगा था, वही नमक जब कम हो जाएगा तो बीपी भी कंट्रोल में आने लगेगी। यही है डायूरेटिक के काम करने का तरीका। अब यहां पे दो ड्रग यूज किए गए हैं ना, तो एक ड्रग एक ड्रग दोनों अपना अपना काम करेंगे और दोनों अपना काम करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। भाई सिंपल सी प्रॉब्लम है, एग्जाम्पल लेता हूं मैं। अगर आपके कमरे में या आपके घर में एक हजार ईंटें रखी हुई, ब्रिक्स रखा हुआ है, और आप किसी एक आदमी को बोलते हो कि इसे हटा करके छत पे पहुंचाओ, तो एक आदमी कितना टाइम लेगा काम करने में और थक भी जल्दी जाएगा। तो आपने दो आदमी को, तीन आदमी को, चार आदमी को, depending on the quantity of the bricks and कितना जल्दी आपको एक्शन चाहिए उसके हिसाब से, चलो मान लेता हूं दो आदमी रखा है, तो दो आदमी अपना अपना काम करेंगे और जल्दी काम हो जाएगा। इसलिए दो ड्रग अगर आपने यूज किया है, इसका मतलब साफ है कि ये ड्रग आपके दोनों तरह से काम करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। तो ये था हमारे आज के ड्रग के काम करने के तरीके। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। कमेंट बॉक्स में थोड़ा सा समय निकाल के फीडबैक दे दीजिए ताकि हम मोटिवेट हो सकें और आपके लिए ऐसे ही एजुकेशनल विथ ऑथेंटिक वीडियो आपके लिए लेकर के आ सकें। Thank you, take care.